टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में मिली हार के बाद BCCI टीम चयन को लेकर अब काफ़ी सख्त हो गई है और इसी कड़ी में राष्ट्रीय चयन समिति के अध्यक्ष चेतन शर्मा सहित पूरी टीम को बर्खास्त कर दिया गया है और इस पद के लिए आवेदन करने वालों के लिए Twitter पर पोस्ट लिखा है। Twitter पर लिखे पोस्ट में BCCI ने लिखा है कि भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि BCCI राष्ट्रीय चयनकर्ताओं सीनियर पुरुष के पद पर आवेदन आमंत्रित करता है। जो उम्मीदवार उक्त पद के लिए आवेदन करना चाहते हैं, उन्हें अपने आवेदन पर विचार करने के लिए नीचे लिखे मानदंड को पूरा करना होगा, जिसके लिए B C C I dot T V का एक लिंक पोस्ट किया गया है। इसके अलावा खबरें ये भी है कि BCCI आने वाले दिनों में रोहित शर्मा को लेकर भी कोई बड़ा फैसला ले सकती है। कल से शुरू हो रहे भारत न्यूजीलैंड के बीच तीन टी ट्वेंटी सीरीज के लिए हार्दिक पांड्या को कप्तान बनाया गया है और अगर हार्दिक पांड्या अच्छी कप्तानी करते हैं तो खबरें ये भी है कि अगले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप तक के लिए हार्दिक पांड्या की कप्तानी फिक्स हो जाएगी। क्या है इस खबर की पूरी कहानी, इसके बारे में विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम घनश्याम सिंह है और आप Janta Junction देख रहे हैं। दरअसल BCCI ने राष्ट्रीय चयनकर्ता समिति के अध्यक्ष चेतन शर्मा सहित टीम के सदस्य देवाशीष मोहंती, सुनील जोशी और हरविंदर सिंह को पद से हटा दिया है। आमतौर पर एक सीनियर चयनकर्ता की कार्यकाल का कम से कम चार साल होता है और इसके बाद आगे भी बढ़ाया जाता है, लेकिन चेतन शर्मा की अध्यक्षता वाली चयनकर्ता समिति को बहुत ही कम दिनों में अपने पद से हटा दिया गया है। इनमें से कुछ की ज्वाइनिंग 2020 में तो कुछ की ज्वाइनिंग 2021 में हुई थी। चेतन शर्मा के कार्यकाल के दौरान टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 में भी भारत फाइनल में नहीं जा पाई थी। इसके अलावा विश्व टेस्ट चैंपियन एशिया कप में भी भारत अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाई और साथ ही चेतन शर्मा के कार्यकाल के दौरान ही विराट कोहली के कैप्टनसी को लेकर भी काफ़ी विवाद हुआ था। इन्हीं सब घटनाओं को देखते हुए BCCI ने कड़ा फैसला लेते हुए चेतन शर्मा की अगुवाई वाली चयन समिति को बर्खास्त कर दिया है और BCCI के द्वारा दिए गए इस फैसले से भारतीय टीम को कितना फायदा मिलेगा यह आगे देखने वाली बात होगी, लेकिन फिलहाल विराट कोहली के फैन BCCI के इस फैसले से काफ़ी खुश नजर आ रहे हैं। विराट कोहली के फैंस ने सोशल मीडिया पर चेतन शर्मा को पूरी टीम को विराट कोहली को वनडे की कप्तान से हटाने का याद दिलाया। आपको बता दें कि विराट कोहली ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 में मिली हार के बाद टी ट्वेंटी की कप्तानी को छोड़ दिया था, लेकिन विराट कोहली वनडे और टेस्ट के कप्तान बने रहना चाहते थे, लेकिन चयन समिति ने रोहित शर्मा को हर मैच की कप्तान बनाने को सोच लिए थे और इस वजह से विराट कोहली को वनडे की कप्तानी से हटा दिया गया था। इसके कुछ दिन बाद विराट कोहली ने इसी साल टेस्ट की कप्तानी से भी इस्तीफा दे दिया और अब BCCI ने नए चयन समिति बनाने के लिए आवेदन के लिए इनवाइट किया है और नए चयन समिति के बनने के बाद ही BCCI का सबसे पहला लक्ष्य यही रहेगा कि अलग-अलग पैटर्न वाली मैच के लिए अलग-अलग कप्तान को चुना जाए। जब भी नई चयन समिति का गठन होगा तो उसका सबसे पहला काम यही रहेगा कि अलग-अलग पैटर्न वाली मैच, जैसे टेस्ट के लिए अलग कप्तान, वनडे के लिए अलग कप्तान और ट्वेंटी ट्वेंटी सीरीज के लिए अलग-अलग कप्तान को चुनना है।
आगामी न्यूजीलैंड से मैच में टी ट्वेंटी मैच के लिए हार्दिक पांड्या को कप्तान बनाया गया है और अगर हार्दिक पांड्या की परफॉर्मेंस एक कप्तान के तौर पर अच्छी रहती है तो टी ट्वेंटी फॉर्मेट के लिए अगली वर्ल्ड कप तक हार्दिक पांड्या को ही कप्तान बनाया जाएगा। और इसके अलावा जब तक चयन समिति की गठन नहीं होती है तब तक फिलहाल रोहित शर्मा वनडे और टेस्ट की कप्तान बने रहेंगे। हार्दिक पांड्या के लिए यह साल बहुत ही अच्छा रहा है। हार्दिक पांड्या ने इस पूरे साल बॉलिंग और बैटिंग के अलावा अपने आप को एक नए लीडर के तौर पर भी साबित किया है और यही वजह है कि हार्दिक पांड्या को टी ट्वेंटी फॉर्मेट के लिए फिक्स कप्तान बनाए जाने की बात हो रही है। हार्दिक पांड्या ने आईपीएल में अपने कप्तानी और खेल के दम पर गुजरात की नई आईपीएल टीम को जीत दर्ज करवाया और इस पूरे आईपीएल के दौरान चार अर्धशतक भी लगाया और अच्छी गेंदबाजी करके आठ विकेट भी लिया। BCCI ने जो नए चयन समिति के लिए आवेदक को आमंत्रित किया है, उसकी आवेदन करने की अंतिम तिथि 28 नवंबर शाम 6 बजे तक की है और आवेदक कम से कम सात टेस्ट मैच या 30 प्रथम श्रेणी मैच या फिर 10 वनडे और 20 फर्स्ट क्लास मैच खेला हो और कम से कम पाँच साल पहले खेल से संन्यास ले लिया हो, वही लोग चयन समिति का सदस्य बनने के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा जैसे ही नए चयन समिति का गठन होगा, वैसे ही हो सकता है कि रोहित शर्मा से वनडे और टेस्ट मैच की कप्तानी भी छीन ली जाएगी, क्योंकि इस पूरे वर्ल्ड कप में रोहित शर्मा न ही अच्छी कप्तानी कर पाए और न ही अपनी खेल से अच्छी प्रदर्शन कर पाए हैं। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में मिली हार का बहुत बड़ा वजह रोहित शर्मा का नहीं चलना भी है, क्योंकि टी किसी भी टीम को जीत के लिए एक अच्छी शुरुआत की ज़रूरत होती है, चाहे बात बल्लेबाजी की हो या फिर गेंदबाजी की। रोहित शर्मा इस पूरे वर्ल्ड कप सीरीज में अपनी बल्लेबाजी से क्रिकेट फैंस को नाराज किया है। बाकी अब आप इस पूरे मामले पर क्या सोचते हैं, अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। वीडियो को शेयर कीजिए, हमारे Facebook पेज को लाइक कीजिए, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं और मैं घनश्याम सिंह, बहुत बहुत धन्यवाद।